फाइनली सैमसंग ने अपना एक और नया smartphone Samsung Galaxy A16 5G को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ Realme का पॉपुलर स्मार्टफोन Realme के Narzo 70 5G। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में फोर थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ Realme के Narzo 70 5G को चौदह हज़ार नौ सौ अट्ठानवे रुपये की प्राइस में एट जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ Samsung Galaxy A16 5G को अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में एट जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए तो एक तरफ गैलेक्सी के A16 5G में मीडियाटेक का डायमेंसिटी सिक्स थ्री डबल जीरो का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 5G में मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवन जीरो फाइव जीरो का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वैसे तो Realme के Narzo 70 5G का प्राइस फोर थाउजेंड रुपीज़ कम है, फिर भी ये स्मार्टफोन खासकर परफॉर्मेंस और गेमिंग परफॉर्मेंस के मामले में तो गैलेक्सी के A16 5G से काफ़ी बेटर हो जाता है, क्योंकि एक तरफ गैलेक्सी के A16 5G का जो antutu score निकल के आता है फोर लैक्स सिक्सटी फाइव थाउजेंड निकल के आता है। वहीं दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 5G का जो antutu score निकल के आता है वो फाइव लैक्स एट्टी फोर थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के जी एफ एक्स स्कोर यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब जब इन दोनों स्मार्टफोन में 30 मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ गैलेक्सी के A16 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो टू थाउजेंड एट हंड्रेड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड निकल के आता है। तो एक बात तो क्लियर होगी, कम प्राइस होने के बावजूद भी गेमिंग परफॉर्मेंस के मामले में तो क्लियर विनर निकल के आता है Realme का Narzo 70 5G। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए तो कम प्राइस होने के बावजूद भी डिस्प्ले में ज्यादा एडवांटेज तो आप लोगों को Realme के Narzo 70 5G के डिस्प्ले में देखने को मिल जाते हैं। सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच की full H D plus AMOLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले पांच होल देखने को मिल जाता है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ गैलेक्सी के A16 5G में 6.7 इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, पर डिस्प्ले में पांच होल देखने को नहीं मिलता और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए सिर्फ 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर आईपी रेटिंग की बात करी जाए तो प्राइस में फोर थाउजेंड रुपीज़ का एक बड़ा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। फिर भी दोनों स्मार्टफोन में I P fifty four की रेटिंग देखने को मिल जाती है। कैमरा सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो अपने अपने प्राइस में इन दोनों स्मार्टफोन में काफी अच्छा कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। पर गैलेक्सी के A16 5G का एक बहुत बड़ा माइनस पॉइंट है कि एटीन थाउजेंड रुपीज़ या नाइनटीन थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस में भी अगर देखा जाए तो आप लोगों को कैमरे में ओ I S का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे फाइव प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं with LED flash light के साथ। कैमरे में ओ I S का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता और ज़्यादा प्राइस होने के बावजूद भी आप लोग फोन के बैक कैमरे से फोर के वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर सकते, सिर्फ फुल एच डी वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के Narzo 70 5G के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता, पर कम प्राइस होने के बावजूद भी आप लोग फोन के बैक कैमरे से 4K वीडियो आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। सेल्फी कैमरे के लिए एक तरफ गैलेक्सी के A16 5G में 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जबकि Realme के Narzo 70 5G में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। वहीं एक तरफ गैलेक्सी के A16 5G में आप लोगों को 3.5 mm जैक का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता, जबकि Realme के Narzo 70 5G में 3.5 mm जैक का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बैटरी सेगमेंट का अगर बात करी जाए, एक तरफ Realme के Narzo 70 5G में 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 45 वाट के सुपर वोक चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ गैलेक्सी के A16 5G में 5000 mAh की ही बैटरी देखने को मिल जाती है, सिर्फ 25 वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए कम प्राइस होने के बावजूद भी Realme के Narzo 70 5G में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ गैलेक्सी के A16 5G में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग का बजट काफी ज्यादा कम है और कम से कम प्राइस में बेस्ट वैल्यू फॉर मनी वाला एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो, तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूं कि आप लोग फोर थाउजेंड रुपीज कम खर्च करके Realme के Narzo 70 5G को ही बाई करें।